नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। राजस्थान के बारां में 11 अप्रैल को सांप्रदायिक हिंसा भड़क गई है। छाबड़ा कस्बे में दो युवकों की छुरा घोंपकर हत्या के बाद भड़की सांप्रदायिक हिंसा के दौरान दर्जनों वाहनों और दुकानों में तोड़फोड़ के साथ आगजनी की गई है। पुलिस ने हालात पर काबू पाने के लिए इंटरनेट को बंद कर दिया है और साथ ही कर्फ्यू लगा दिया गया है। वहीं इसके साथ ही पुलिस ने हिंसक भीड़ को तितर-बितर करने के लिए आंसू गैस का इस्तेमाल किया, लेकिन लाठी, लोहे की छड़ और हथियारों से लैस दो समुदायों के सदस्यों ने 11 अप्रैल की देर शाम तक उग्र प्रदर्शन जारी रखा। यहां तक कि पुलिस और सरकारी वाहनों के साथ ही सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाने के लिए उसमें आगजनी की गई। बता दें, बारां के पुलिस अधीक्षक विनीत बंसल ने कहा कि स्थिति बहुत तनावपूर्ण है, भीड़ द्वारा हिंसा जारी है और हम स्थिति को नियंत्रित करने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि उन्होंने किसी भी हताहत के बारे में कोई जानकारी नहीं दी, लेकिन अधिकारियों ने कहा कि अतिरिक्त बलों को बुलाया गया है और कोटा रेंज के डीआईजी रवि गौर समेत कई अफसर पहुंच गए हैं। आपको बता दें, दो पक्षों में 10 अप्रैल को चाकूबाजी की घटना को लेकर विवाद हुआ था। सूत्रों ने कहा कि हिंसा तब भड़की जब अलीगंज और आजाद नगर में दुकानें बंद करने को कहा गया। सूत्रों ने बताया कि Dharnavada circle, station road, Azad Nagar और अलीगंज क्षेत्र में करीब 10 से 12 दुकानों में आग लगा दी गई। गौरतलब है कि इसके बाद एक निजी यात्री बस, कारों और अन्य वाहनों के साथ एक दमकल की गाड़ी को आग के हवाले कर दिया गया। तनाव को बढ़ता देख बारां जिला कलेक्टर ने 11 अप्रैल को शाम 4 बजे से छाबड़ा शहर की नगरपालिका परिधि में कर्फ्यू का आदेश दिया। अधिकारियों ने कहा कि 13 अप्रैल को शाम 4 बजे तक जिले में इंटरनेट को निलंबित कर दिया गया है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।